यह हर महीने आता है जब आपके हिर्दय में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन ये कह रहा है और आपको सुनना है बाबा आपको सिकारना है बाबा आपको मेरे मन की बात जानना है बाबा है बस हात में चंदन लगाया बेलपत्री का भाग इस तरह से पकड़कर वदिद्यों महादेव से दिल से कहकर अशुक सुन्दरी वाली जो जगा होती है आपको बताया है अशुक सुन्दरी का जो स्थान होता ये शिवलिंग यहां अशुक सुन्दरी की जगा इस बेलपत्र को अशुक सुन्दरी वाली जगा पर जहां शिवलिंग है है अगली सुम्भार क्या स्थमी अगला प्रदोष यह अगली शिवरत्ति जभाती है मेरा महादेव आपकी मनों कामना का भाब को यह शिव सत्व है कि एक अपने जीवन में उतार कर रखियेखा कि तो मैं कि शुद्ड प्रदोश बन सके तुम्हारे पास में शिवालय हो या बेलपत्री का दरख्चु वहां दीप दान अवश्य करना चाहिए अब एक बात का समर्ण आपको रहे थोड़ा सा अगर किसी कामना के वश्य अगर हम दीप लगा रहे हैं या हमारे मन में कोई भावुद्पन है और हम बाबा से कहना चाहते हैं कि बाबा मेरा ये कारे है आप पून करिएगा तो फिर शुमंदिर में भी लंबी बाती का दीप प्रदोश या सुमर्ण की अश्टमी या सुम्बार य आप शिवरात्री को बाबा से निवेदन करकर लगा सकते हैं हां विशेश जब कोई एक बहुत बहुत बढ़ी बात हो और आपके कारे में कहीं अटकल हो रही हो तो एकी दीप में दो बात शिव और शक्ति लंबी बाती बनाई है शिव और शक्ति के नाम से बाती एक सान एक दीप में भी लगा सकते हैं आपका विशेश कोई आपका कारे हो और वह अटक रहा है है और आप बाबा से प्रांथना कर रहे हो तो दो बाती का भी प्रयोग कर सकते हैं ऐसे शिव श्ट्ट्र शंकर भगवान को धतूरा कप चड़ाना चाहिए उसका जका आपका उस्सवह है कि आप कहीं धभातुरा छड़ा या कि विशेश कोई बिमारी असी लग गई है या विशेश कोई तकलीप अची हो गई है जिसका निवारन नहीं हो रहे है तो आप धभातूरा। aim झालदी में भिंग एक या जाता है लच्चमि के लिए। चन्दन ने भिंग और द्टूर चड़ाया जाता है आयू की विर्धी के लिए। अभीर, अभीर एक सफेद कलर का बौरबर होता है अभीर गुलाल में भीर डलता है, चमकदार अपने देखा उगाँ तो अभीर में धतूर्य जो डुबा प्र हो रोग कैंहें कर दोक्ति को रोग के जरौ हैं हो एकिस्मन होता है माहराज बहुत भारी रोग है है ने बेमारी लग गई है दॉक्टर अपना काम कर रहे हैं घरका ब्यक्ति बहुत बेमार ह furnace में पढ़ा रहा है तो बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे भी शिविलिंग का निर्मान करकर एक धतूरा समर्पित करा जाता है जिससे रोग से मुक्ति होके उसमें ना तो हल्दी लगाई जाती है ना चंदन लगाया जाता है ना भीर लगाया जाता है केवल धतूरा चिड़ाया जिसके जीवन मे हमेसे काटे ही मिलें बेटी बड़ी हुई तो घर में माईके में दुख देखा और माईके से गई सुस्राल में तो सुस्राल में दुख देखा सुस्राल में भी दुख देखने के बाद में भी पती को बहुत कुछ काम खुलवाया बहुत धंदे खुलवाया नोकरी लगवाई पर वो पती बार-बार छोड़ करा गया बार-बार तकली भोग रहा है बार-बार कश्ट भोग रहा है फिर थोड़े दिन काम करता है थोड़ मैं तीन दिन में जो शूल मुझे समरबित करता है उसके जीवन से में शूल हटा देता हूँ वो तीन दिन लिखें सकंद पुरान महाराज बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिंदगी से बहुत तंग आ गये हों परिशान हो गये हों कष्ट में जीवन जी रहे हों बहुत दुखी हो गये हों उनके लिए यसकंद पुरान का चरितर फिर मिले ना मिले आप्रेम से सुनने आउस पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुद्वार की हो गुरुवार की हो शुकरवार की हो शनीवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रदोष काल में शाम का समय सूर्य डूब रहा हो बस डूबा ही हो और उस समय पर सूर्य के डूबन के तुरंत बाद बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री ना चड़ाते हुए बेल पत्री के ब्रक्ष के साथ काटे बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करें जाते हैं महाराग अपनी जिंदगी में अर्चनों को हटाने के लिए फिर आप जिस वे पार में उत्रें जिस वे उसाय में उत्रें जिस नोकरी में उत्रें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप हार नहीं सकते नीचे नहीं आसाथ उन्नती पर ही चड़ेए गया एक वेशाक मास्की प्रदोश दूसरा शिवरात्री के दिन मध्यान का समय माराजा जो बड़ी शिवरात्री होती है मागती बड़ी शिवरात्री के अंतरगत मध्यान का समय दोपाहर के फीक बारा वजे चाहिए फिर वो कोई भी दिन हो उमारा है शिवरातरी जिस दिन पढ़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेल पत्री के आवरप छेके समर्पित होते हैं मारा इसमें आप ये वाले जो काटे हैं जो शिवरातरी के दोपहर 12 वज़े वाले हैं अगर कोई मदिरा पीने वाला हो वैसन में डूबने वाला हो कोई जुआ खेलने वाला हो कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ती है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का व्रक्ष है दुतिये शूल में वहाँ धारन करता है तुतिये शूल पीसरा शूल जो वर्णन करा गया महराज भगवान स्रावन के महिने में स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुम्बार पड़े जो भी पड़े स्रावन के महिने का जो दूसरा सुम्बार होता है उस दूसरे सुम्बार में रात्री के समय पर अर्थात शास्त्र अब घड़ी और पल का इसमन करेंगे तो रात्री के बजेंगे 10 से 12 बजे मारे 10 से 12 के बीच में धतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होता है महरत ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में पेख लिए गवर्मेंट एक्सदाम के लिए बेट लिए नहीं हो रहा ये तीन बार मेरे शंतर को बेलपत्री के ब्रक्ष के शूल समर्पित होते हैं उसका आनंद पाना और उससे अपने कोई सुप्राप्ट को कि बाबा बोलेनाथ जी के नएना शुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्रक्ष का पोधा है माता पारवती के नएना शुरू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोधा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वरी जिनकी बारा खाम प्रगटी है भगवान महेश के द्वारा कि वह महेश्य मा है वह महेश का जो चरीटर है कि उमार माई कम है जकत प्रागट उऄा उमार महेश जब दोनो आनंद में विवह वर कर जब चलते हैं और दोनोंगे बेठने से या मउद्रा से जो पोधाु पन होता है वह संही का पोधा शमी का पोदा तो एक बात द्यान रखिए शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें कोई शूल नहीं है उसमें कोई काटे नहीं है पारवती के द्वारा जो निर्मित हुआ बेल पत्री का पोदा उसमें काटे है और पारवती के मिलन से भी जोत्पन हुआ है शंकर के स लेनाट जी से कि प्रभू मुझे ये बताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं है पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है थोड़ा सा माता हूँ मेरी जीजी हो आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रसंग को सुनकर पर लग जाए पर आज कथा निकली है तो सुन लो कि शिव जी जिस रुद्राग्च को उत्बन कर रहे हैं उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली हैं उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिलपत्र उसमें भी शूलता है तो भगवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे कुछ कहूं और कहने पर तुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए प्रभू मैं सुनने के लिए तैयार हूँ आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरीका जो सुभाव होता है उसके हिर्दाएं में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते है जेठानी ने ये कर दिया दिवरानी ने ये कर दिया तुमारी मम्मी ये बोल दी तुमारे पापा ने ये कर दिया तुमारी बेहनों ने ये कर दिया तुमारे भाई ने ये कह दिया, तुमारे रिष्टदार ने ये बोल दिया, ये ये नारी के बीतर ये शूलता रहती है, तो पारवती जी बोली कि जितना तप आपने करा, उतना तप मिने करा, और जितनी साधना आपने करी, उतनी साधना मिने करी, और जितना अरादना दिल स आपने करी उतनी अराधना दिल से में ने करी फिर इसमें शूलता कहां से आ गए भगवान शिभ बोले बस पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं आराधना करने बेटता हूं तो मेरी दृष्टी में सम्मुक में कुछ नहीं होता कि कौन ने क्या करा है कौन ने क्या वोला है कौ तो तेरी चित्त ब्रत्ती में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कोई शूल आही जाता है कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूल ता भरी हुई है महाराज बताओ इतने सारे भगवान इकटे कर लिये मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पड़ रही है अब ये करना पड़ रहा है परिशार लेने के लिए रसोई घर में गई बगवान का भूग लगाने के लिए तो उसमें भी शूल ता गई इपते घंटों से मैं समान डोंडरी फिरीज में मिली नीरा में रखे गई थी बगवान जाने कहां चले गई बगवानों को वस्त्र पिना रही है तो उसूल ता है अलमारी का ड्राज कोला इसमें मैंने समान रखा ता ना जने बगवान का शंगार कहां चले गई है कौन ने हाथ लगा या फिर शूलता आ गई भोजन करने वेटे तो शूलता है कोई कारे के लिए जा रहे हो तो शूलता है अरतात कहीं ना कहीं नारी के जीवन में शूलता बनी हुई है और पारवती जब तुम भजन करो तप करो साधना करो भक्ती करो उसमें शूलता नहीं ह पार्वती जी ने कहा बोले ना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बेलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र की रूप में पद्म पुराण, इसकंद पुराण लिंग पुराण नरवदा पुराण और श्यू महा पुराण ये सारी पुराणे वर्णन करती है पारवती जी का खंड आनंद वर्चत कर रहा है बर्णन कर रहा है पारवती खंड बर्णन कर रहा है सती खंड बर्णन कर रहा है ओमा सहीता बर्णन कर रही है क्या आप मेरा ये बेलपत्र का सुरूप आप धारण नहीं करेंगे इसमें शूलता इसलिए भगवान करते हैं नहीं नहीं धारण तो करूंगा है वो केबल शिवरात्तरी के दिन करने का होता है अपने मन की अभी राशा रख कर तुम्हें जो चाहिए करकार कि आ आप लोगों ने भी पढ़ाई करी होगी हमने भी करी एक ऐसा रेता समें नो करें या पेंसिल उसमें भर देते हैं वह उससे ऐसा पेंज गुमा गुमा कि उ को ऐसा रखते हैं यह को पीपर ऐसा रखा जाता फिर इसको ऐसा गूमाते हैं गूमाते हैं कि आरे बोला तो सब ने कर एंग गूमाते हैं दिल को एक में लगाकर रखो बाकी की सब दुनिया में गूम हो दिल एक में लगाकर बेड़ गा, चित एक में लगाकर बेड़ गा, तो सरश्टी में कहीं पर भी घुम कर आओगे, परमात्मा उस जगा पर हजिर मिल जाएगा, पर इस्थान मत छोड़ना, जगा, चित ब्रती ना छूटी जाए, भगवान का भजन ना छूटे, उसका इसमन लाइन न चुटे, यह बस्तुव in, यह सामान, यह सामागरी, यह दोलत, यह सत्ता, सब जाने वाली, जहां बेठे हो, उस मन को वहां लगाना, हम तो यहां तक करते हैं, यहां तक करते हैं, होटल में जाओ तो दिल होटल में लगा लो, खाने में लगा लो, बफेट्य में congressional तो बभेट में लगाओ साधी में जाओ तो तुड़ा रिस्तिदारों में लगाओ और अगर सशंग में आओ तो मेरे भोले नात में लगाओ दिल लगाना ना भूलिएगा पर मातमा को थोड़ा समय जितना दे रहे हो तीन घंटा दो घंटा एक घंटा आदा घंटा जितना हम भगवान को देना उतनी देर भगवान में चित्त होना चाहिए उतनी देर भगवान में मन लगाना चाहिए पर ना जाने दुनिया के लोग का चले गए वा मोबाइल ने सब भटा दिया हर 15 मिनिट में यह सी याद आए ने वाटसप खोल के वेड़ जा आप इस्त्रपुंड तीन देखा का दर्शन भगवान विष्णू के मस्तक पर भी कर सकते हैं आप यतीन देखा का दर्शन स्वयम ब्रमा के मस्तक पर भी कर सकते हैं आप यतीन देखा का दर्शन स्वयम भगवान कृष्ण के मस्तक पर भी कर सकते हैं श्रीजी बाबा के मस्त तिरुखुमाला में जो तुरुपति बाबा-का पन धर्षन करते हैं और तिरपुंड लगा है वह घड़ा है दो ऐसेर्ल भीच में लाख मेरे सुनीजी बाबाने इपने मस्तक पर TP до धारं करकर रहा है मेरे श्रीजी बाबा ने भी अपने मस्तख पर तिर्पुंड धारण कर रहा है और बाद में एक कूंकु की रहुली की एक तिलग को धारण करकर रहा है तो वह तिर्पुंड का जो दर्शन हो रहा है सोने की तीन देखाओं का जो दर्शन हो रहा है वह आप करेंगे वह सोने की जो तीन देखा है उसका जो दर्शन हो रहा है तो आप कर सकते हैं